So guys as we all know कि फाइनेंशियल ईयर 1920 की लास्ट डेट क्या थी? सर हमें ये मत बताओ, हमें पता है। मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा, सिर्फ थोड़ा सा सुनो आप इसको। लास्ट डेट क्या थी? 31 मार्च 21। लेट रिटर्न को फाइल करने की भी और रिवाइज करने की भी डेट 31 मार्च 21 थी 1920 की। अब बात करते हैं कि अगर 1920 की रिटर्न यहां तक फाइल नहीं की तो अब कैसे फाइल की जाए। तो अभी आपको जब तक कोई नोटिस नहीं आएगा, लाइक 142(1 है, अगर आपको कोई नोटिस नहीं आएगा जब तक, तब तक आप अपनी रिटर्न फाइल नहीं करोगे। और रिटर्न का जो नोटिस आएगा उसमें जो अमाउंट लिखा होगा पेबल या कोई इंटरेस्ट या कोई लेट फीस, वो आपको पे करनी पड़ेगी। उसके बाद ही आप आईटीआर फाइल कर सकते हो। और ये जो पीरियड मैंने आपको बताया 31 मार्च 21 का, क्योंकि अभी आपके पास फाइनेंशियल ईयर एंड होने के बाद 12 महीने बचते हैं पूरे, 12 महीने का टाइम दिया जाता है आपको आईटीआर फाइल करने का। बट फॉर फाइनेंशियल ईयर 2021 फॉर्म्स की हम अभी बात करते हैं। फॉर फाइनेंशियल ईयर 2021 मतलब असेसमेंट ईयर 21-22, जो इनकम आपने अर्न करी 2021 में, असेसमेंट ईयर है 21-22, इसके लिए डेट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। अब आपके पास फाइनेंशियल ईयर 2021 के बाद, फाइनेंशियल ईयर 2021 के बाद जो आपने पूरे साल की इनकम अर्न करी है उसके लिए आपके पास कितना टाइम बचेगा। जो लास्ट डेट फॉर एग्जांपल अगर आप इंडिविजुअल हो तो आपके ऊपर ऑडिट एप्लीकेबल नहीं है, तो आप 31 जुलाई 2021 तक अनलेस एक्सटेंडेड, ये आपके लिए डेट है। अगर आप 31 जुलाई 2021 तक फाइल नहीं करते हो तो आप इसको फाइल कर सकते हो 31 दिसंबर 21 तक। 31 दिसंबर के बाद अब आप इसे आईटीआर को फाइल नहीं कर पाओगे। लेट फीस के रिगार्डिंग चेंजेस हो गए, मैंने आपको बता दिए, वीडियो आई बटन पे लग जाएगी, आप जाके देख सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अब हम बात करते हैं जिसके आपका सपोर्ट चाहिए, बिकॉज जो लास्ट डे था थर्टी या थर्टी वन, साइट बिल्कुल चल नहीं रही थी। मैंने ट्विटर पर भी इसकी रिक्वेस्ट की थी और उसी के चलते ही हमारे पैन की डेट एक्सटेंड हुई थी, बट आईटीआर के लिए डेट एक्सटेंड नहीं हुई थी। तो हम अब ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आपको सपोर्ट दिखाना, लाइक करना है, और मैं ट्विटर पे भी करूंगा इस लिंक को, तो आपको शेयर करना है। क्या लिखा है? Request for extension of time to file the returns of income under section 139(4), कि लेट रिटर्न को फाइल करने के लिए टाइम और दिया जाए। Reason being unsatisfactory working of income tax computer portal and spread of another wave of corona virus in certain parts of the country. Because आपको पता है, मैंने खुद देखा था, मैं एक्ट के बारे में पढ़ रहा था या कोई लिंक कर रहा था किसी पैन का, तो साइट चल ही नहीं रही थी। लोगों ने वीडियो बना बनाकर डाली है ट्विटर पर, बट इसीलिए जो पैन का हैशटैग था वो भी ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा था, क्योंकि पैन लिंक नहीं हो पा रहा था, इसीलिए उसकी डेट बढ़ा दी। और डेट इन्होंने क्या बढ़ाई कि अगर आपने कोई नोटिस इशू नहीं किया तो आप नोटिस को फिर से इशू कर सकते हो for reopening the completed assessment. मतलब डिपार्टमेंट को टाइम दिया गया कि अगर आपने असेसमेंट को रीओपन करना है तो आपको एक महीने का और टाइम दिया जा रहा है, 31 मार्च से 30 अप्रैल तक आपको एक महीने का टाइम दिया जा रहा है। आप इनकम एस्केपिंग असेसमेंट के केस में एक महीने का टाइम और ले लो और आप नोटिस इशू कर सकते हो। और पोर्टल के लिए, पोर्टल चल नहीं रहा था, पैन की डेट एक्सटेंड कर दी बट आईटीआर की डेट एक्सटेंड नहीं की। इसी को रिक्वेस्ट किया कि आप एक महीने का टाइम दो, बिकॉज जो हमारा टेक्निकल स्टाफ था वो सारे अवेलेबल नहीं थे ड्यू टू कोरोना वायरस भी, और ये टाइम भी आ गया कि ये साइट हमारी चल नहीं रही थी। तो आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपसे कि आप टाइम हमें दो और डेट एक्सटेंड करो।
तो आपको क्या करना है, आपको बस सपोर्ट दिखाना है, वीडियो को लाइक करना है और आगे शेयर करना है, ट्विटर पर शेयर करना है। So it is therefore requested that a month time may kindly be allowed to file the income tax return in respect of the assessment year 2021 without any adverse consequences in the form of charging of interest and maybe penalty. मतलब कि अगर आप डेट बढ़ा भी रहे हो एक, एक महीने के लिए, तो आप प्लीज इंटरेस्ट या कोई फीस मत लगाना। और 2021 के फॉर्म्स जल्दी ही आएंगे, सून आएंगे, सून विल बी अवेलेबल। ये काफी क्वेश्चन मुझे पूछे जा रहे हैं, आप मेरे telegram ज्वाइन कर सकते हो, आपको telegram में सारे रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.